Hello friends, welcome to Eg Tricks. दोस्तों, ये gk का वन लाइनर सीरीज़ है जिसमें हम लोग 10,000 most important and selective one liner देखेंगे। ये 10,000 क्वेश्चन सीरीज़ 50 सेट में आएगा और एक सेट में 200 क्वेश्चन होंगे। आज का ये 29वां सेट है। इससे पहले सेट्स का वन लाइनर आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। क्वेश्चन नंबर 2, भारतीय संसद द्वारा राज्य पुनर्गठन अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? 1956 में। क्वेश्चन नंबर 3, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पास न्यायिक पुनर्विलोकन जुडिशियल रिव्यू की शक्ति है, इसका क्या आशय है? विधायिका द्वारा पारित किसी अधिनियम अथवा उसके किसी भाग की संवैधानिकता पर निर्णय देने की शक्ति। क्वेश्चन नंबर 4, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्री और महान्यायवादी को किसी भी सदन में बोलने या कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार प्रदान करता है? अनुच्छेद 88। क्वेश्चन नंबर 5, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान है? अनुच्छेद 124 में। क्वेश्चन नंबर 6, किसी भी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन कितनी अवधि के लिए लाया जा सकता है? 3 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 7, अवित्तीय विधेयकों को राज्यसभा कितने समय तक रोक सकती है? 6 माह तक। क्वेश्चन नंबर 8, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव होता है। प्रत्येक राज्य के लिए प्रतिनिधियों का निर्वाचन उस राज्य के विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा। क्वेश्चन नंबर 9, लोकसभा का सदस्य अपना त्यागपत्र किसको देता है? लोकसभा अध्यक्ष को। क्वेश्चन नंबर 10, किस संविधान संशोधन द्वारा भारत के संविधान में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़े गए हैं? 42वें संविधान संशोधन 1976 में। क्वेश्चन नंबर 11, संविधान के अनुच्छेद 360 में किसका प्रावधान है? वित्तीय आपात। क्वेश्चन नंबर 12, संविधान के किस अंग में लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निहित है? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। क्वेश्चन नंबर 13, राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? 12 सदस्यों को। क्वेश्चन नंबर 14, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के संदर्भ में यह टिप्पणी किसने कही थी कि यह एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की सुविधा पर निर्भर करता है? KT Shah ने। क्वेश्चन नंबर 15, संविधान सभा का गठन किस योजना के अंतर्गत प्रस्तावित किया गया था? कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 16, भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? VV Giri.
क्वेश्चन नंबर 17, पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर 1959 में किस स्थान पर किया गया? नागौर, राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर 18, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किसी भी रूप में अस्पृश्यता निषेध का प्रावधान है? अनुच्छेद 17 में। क्वेश्चन नंबर 19, लोकसभा के 545 सदस्यों में से कितने सदस्य संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित होते हैं? 13 सदस्य। क्वेश्चन नंबर 20, 1947 में भारतीयों को सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना किस नाम से जानी जाती है? माउंटबेटन योजना के नाम से। क्वेश्चन नंबर 21, भारतीय संविधान की आधारभूत संरचना बेसिक स्ट्रक्चर थ्योरी से क्या तात्पर्य है? संविधान के कुछ लक्षण ऐसे अनिवार्य हैं उनका निराकरण एब्रोगेशन नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नंबर 22, कौन सी क्रियाविधि ऐसे धन विधेयक को अंगीकार करा लेगी जो एक बार लोकसभा द्वारा पारित किया जा चुका हो किंतु राज्यसभा द्वारा संशोधित किया गया हो? यह पारित समझा जाएगा यदि लोकसभा इसे संशोधन स्वीकार अथवा अस्वीकार करते हुए दोबारा पास कर दे। क्वेश्चन नंबर 23, न्यायिक पुनरावलोकन में न्यायालय को अधिकार है कि यदि कोई कानून या आदेश संविधान के विपरीत हो तो उसे असंवैधानिक घोषित कर दे। क्वेश्चन नंबर 24, लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होता है? 1/10। क्वेश्चन नंबर 25, संविधान सभा में मुस्लिम लीग के बहिष्कार का मुख्य कारण क्या था? मुस्लिम लीग मुसलमानों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहती थी। क्वेश्चन नंबर 26, जम्मू कश्मीर के संविधान में संशोधन करने का अधिकार किसे प्राप्त है? राज्य के विधानमंडल को। क्वेश्चन नंबर 27, संविधान के भाग 3 में वर्णित मौलिक अधिकारों की वर्तमान संख्या क्या है? 6। क्वेश्चन नंबर 28, विधानसभा के सत्रावसान की अवधि में राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेश की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? विधानसभा सत्र प्रारंभ होने के 6 सप्ताह तक। क्वेश्चन नंबर 29, किस राज्य के आरक्षण विधेयक को 9वीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तमिलनाडु के आरक्षण विधेयक को। क्वेश्चन नंबर 30, राज्यसभा के सदस्य चुनने के लिए विधानसभा में किस प्रकार का मतदान होता है? खुला मतदान। क्वेश्चन नंबर 31, किस सदन का अध्यक्ष सभापति उसका सदस्य नहीं होता? राज्यसभा का। क्वेश्चन नंबर 32, यदि किसी अवधि या संवैधानिक संशोधन को 9वीं अनुसूची में रख दिया जाए तो इसका परिणाम क्या होता है? वह न्यायालय में वाद योग्य नहीं रह सकता।
क्वेश्चन नंबर 33, एकमात्र कौन सा अधिकारी किसी भी सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है? भारत का अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी। क्वेश्चन नंबर 34, भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? Acharya JP Kripalani. Question number 35, 15 अगस्त 1947 और 26 जनवरी 1950 के मध्य भारत का राजनीतिक दर्जा क्या था? ब्रिटिश राष्ट्रकुल का एक अधिराज्य। क्वेश्चन नंबर 36, गणतंत्र के रूप में भारत का जन्म कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। क्वेश्चन नंबर 37, संविधान की प्रस्तावना में भारत के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया गया है? संविधान के हिंदी प्रारूप में भारत तथा अंग्रेजी प्रारूप में इंडिया। क्वेश्चन नंबर 38, भारत का संविधान कितने भागों में विभाजित है? 22 भागों में। क्वेश्चन नंबर 39, उद्देश्य प्रस्ताव में वर्णित विचारों को संविधान सभा ने संविधान के किस भाग में स्थान दिया? प्रस्तावना में। क्वेश्चन नंबर 40, संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्यों से कौन सी समिति की सिफारिशें संबंधित रही है? स्वर्ण सिंह समिति। क्वेश्चन नंबर 41, नीति निर्देशक तत्वों का समुचित क्रियान्वयन किस पर निर्भर करता है? सरकार की इच्छा शक्ति एवं पर्याप्त साधनों, धन की उपलब्धता पर। क्वेश्चन नंबर 42, संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों में से कुछ से सशस्त्र बलों के सदस्यों के से वंचित रहने के संबंध में कौन निर्णय लेने के लिए अधिकृत है? संसद। क्वेश्चन नंबर 43, अपनी पदावधि समाप्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे है? संसद को। क्वेश्चन नंबर 44, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की युक्तियुक्त प्रतिबंधों को आरोपित करने की शक्ति किसके पास है? संसद के पास। क्वेश्चन नंबर 45, भारत का मुख्य निर्वाचन आयुक्त अपना पद धारण करता है 6 वर्ष के लिए या 65 वर्ष की आयु में, इनमें से जो भी पहले हो उस तक। क्वेश्चन नंबर 46, भारत के संविधान में निर्धारित किए गए अनुसार लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम हो सकती है 552। क्वेश्चन नंबर 46, ये क्वेश्चन नंबर मिसिंग है, फिर भी मैं पढ़ देती हूँ। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य तथा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। क्वेश्चन नंबर 47, लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करता है कौन करता है? लोकसभा के सदस्य। क्वेश्चन नंबर 48, प्रकलन समिति एस्टिमेट कमेटी के सदस्य चुने जाते हैं केवल लोकसभा से। क्वेश्चन नंबर 49, संविधान का कौन सा अनुच्छेद समानता का अधिकार राइट टू इक्वलिटी प्रदान करता है? अनुच्छेद 14। क्वेश्चन नंबर 50, संविधान की 8वीं अनुसूची 8 शेड्यूल में कितनी भाषाएं दर्ज है?
22। क्वेश्चन नंबर 51, संविधान के 44वें संशोधन से किस मौलिक अधिकार को वापस ले लिया गया? संपत्ति के अधिकार को। क्वेश्चन नंबर 52, किसी राज्य में विधान परिषद लेजिस्लेटिव काउंसिल की समाप्ति अथवा उसकी स्थापना किस प्रकार की जा सकती है? उस राज्य की विधानसभा द्वारा ऐसा करने के लिए प्रस्ताव पारित करने के उपरांत संसद द्वारा। क्वेश्चन नंबर 53, राज्य भाषा विभाग डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लैंग्वेज किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है? गृह मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 54, कौन सा संविधान संशोधन भारत में पंचायत राज के सुदृढ़ीकरण से संबंधित है? 73वां संविधान संशोधन 1992। क्वेश्चन नंबर 55, वर्तमान में कितने राजनीतिक दल भारत निर्वाचन आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दल नेशनल पार्टीज हैं? 7। Bahujan Samaj Party, Bharatiya Janata Party, Communist Party of India, Communist Party of India Marxist, Indian National Congress, Nationalist Congress Party तथा राष्ट्रीय जनता दल। क्वेश्चन नंबर 56, संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में हुई। किस प्रमुख राजनीतिक दल ने इसका बहिष्कार किया था? मुस्लिम लीग ने। क्वेश्चन नंबर 57, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार पद पर किसकी नियुक्ति की गई? Doctor BN Rocky. Question number 58, 6 मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति तथा शिक्षा का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। क्वेश्चन नंबर 59, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? Hira Lal J Karia. Question number 60, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति को किसको देता है? लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर को। क्वेश्चन नंबर 61, यदि लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित हो तो संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का उपाध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर 62, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि का अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? अनुच्छेद 18 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 63, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना करने वाली समिति का क्या नाम है? बलवंत राय मेहता समिति। क्वेश्चन नंबर 64, विदेशी नागरिकों को भारत की नागरिकता प्रदान करने की आवश्यक शर्त क्या है? 10 वर्ष तक भारत में निवास।
क्वेश्चन नंबर 65, संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? भाग 3। क्वेश्चन नंबर 66, 44वें संविधान संशोधन द्वारा किस मौलिक अधिकार को केवल कानूनी अधिकार के रूप में मान्यता दी गई? संपत्ति के अधिकार को। क्वेश्चन नंबर 67, किस मौलिक अधिकार को डॉक्टर अंबेडकर द्वारा संविधान का हृदय और आत्मा कहा गया है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। क्वेश्चन नंबर 68, संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का स्पीकर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक दंड नहीं देने का उल्लेख किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद 20 में। क्वेश्चन नंबर 69, संविधान में कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? 11 का। क्वेश्चन नंबर 70, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियां वर्णित है? 149वें अनुच्छेद में। क्वेश्चन नंबर 71, न्यायालय के किस न्यायाधीश ने निर्णायक भूमिका पाइवोटल रोल का निर्वहन किया? न्यायमूर्ति PN Bhagwati ने। क्वेश्चन नंबर 72, संविधान की प्रारूप समिति के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? जवाहरलाल नेहरू ने। क्वेश्चन नंबर 73, संविधान सभा का गठन किसकी संस्तुति पर दिया गया था? कैबिनेट मिशन योजना की संस्तुति पर। क्वेश्चन नंबर 74, राष्ट्रपति किस सूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? राज्य सूची के विषयों पर। क्वेश्चन नंबर 75, आपातकाल की घोषणा का अनुमोदन संसद द्वारा कितनी अवधि के अंदर होना अनिवार्य है? 1 माह के अंदर। क्वेश्चन नंबर 76, राज्यों का वित्तीय आवंटन फाइनेंशियल एलोकेशन किसकी संयुक्ति पर किया जाता है? संस्तुति पर किया जाता है, वित्त आयोग की संस्तुति पर। क्वेश्चन नंबर 77, लोकसभा का सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण एवं नियंत्रण में कार्य करता है? लोकसभा अध्यक्ष के। क्वेश्चन नंबर 78, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकांकी स्रोत सिंगल बिगेस्ट सोर्स क्या है? Government of India act 1935। Question number 79, संविधान के मूल ढांचे बेसिक स्ट्रक्चर को संशोधित नहीं किया जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय ने ये व्यवस्था किस वाद में दी थी? केशवानंद भारती वाद में। क्वेश्चन नंबर 80, भारत में राजनीतिक दलों को कौन मान्यता देता है? निर्वाचन आयोग। क्वेश्चन नंबर 81, संविधान द्वारा प्रदान किए गए मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार किसको है? संसद को। क्वेश्चन नंबर 82, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का उद्देश्य है संविधान को सामाजिक परिवर्तन का उपकरण बनाना, क्वेश्चन नंबर 83, राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी का प्रस्ताव निर्वाचक मंडल के कितने सदस्यों द्वारा किया जाना आवश्यक है? 50 सदस्यों द्वारा। क्वेश्चन नंबर 84, लोकसभा को उसकी निर्धारित 5 वर्ष की अवधि से पूर्व भंग करने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की सिफारिश पर। क्वेश्चन नंबर 85, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का क्या कारण था? कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। क्वेश्चन नंबर 86, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए नागरिक किस अधिकारी के पास जा सकता है? सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय। क्वेश्चन नंबर 87, भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग इम्पीचमेंट प्रारंभ करने का अधिकार प्राप्त है। सदस्यों के दोनों सदनों में से कोई भी सदन इसे प्रारंभ कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 88, इस विधेयक पर राष्ट्रपति को अनिवार्य रूप से हस्ताक्षर करने पड़ते हैं और वह उसे पुनर्विचार के लिए वापस नहीं भेज सकता। वित्त विधेयक पर। क्वेश्चन नंबर 89, उपराष्ट्रपति की संस्था का पदेन सभापति है? राज्यसभा का। क्वेश्चन नंबर 90, लोकसभा के सामान्य कार्यकाल को 5 वर्ष से अधिक करने का अधिकार किसको है? संसद को केवल राष्ट्रपति संकट के समय, राष्ट्रीय संकट के समय। क्वेश्चन नंबर 91, दल बदल विरोधी अधिनियम एंटी डिफेक्शन लॉ के अंतर्गत भारतीय संविधान में किसी सदस्य की अयोग्यता अथवा अगवा योग्यता पर निर्णय करने का अधिकार किसको प्राप्त है? लोकसभा अध्यक्ष को। क्वेश्चन नंबर 92, किस राज्य के आरक्षण विधेयक को 9वीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तमिलनाडु के आरक्षण विधेयक को। क्वेश्चन नंबर 93, विधान परिषद के सदस्य चुने जाने के लिए विधानसभा में किस प्रकार मतदान होता है? खुला मतदान। क्वेश्चन नंबर 94, राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनावों की उद्घोषणा कौन करता है? निर्वाचन आयोग। क्वेश्चन नंबर 95, यदि किसी विधि या संवैधानिक संशोधन को संविधान की 9वीं सूची में रख दिया जाए तो इसका क्या परिणाम होता है? वह न्यायालय में वाद योग्य नहीं रहता। क्वेश्चन नंबर 96, किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता? राज्यपाल की अनुमति के बिना। क्वेश्चन नंबर 97, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने की सत्ता किसके पास होती है? राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 98, राज्यों की सूची के किसी विषय पर संसद कितनी अवधि के लिए कानून बना सकती है? 1 वर्ष के लिए।
क्वेश्चन नंबर 99, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के संदर्भ में यह टिप्पणी किसने की थी कि यह एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की सुविधा पर निर्भर करता है? KT Shah ने। क्वेश्चन नंबर 100, संविधान सभा का गठन किस योजना के अंतर्गत प्रस्तावित किया गया था? कैबिनेट मिशन योजना के। क्वेश्चन नंबर 101, किसी मृत्युदंड पाए अपराधी को क्षमादान की शक्ति किसे प्राप्त है? केवल राष्ट्रपति को। क्वेश्चन नंबर 102, लोकसभा व राज्यसभा की अधिकतम संख्या क्रमशः कितनी हो सकती है? 552 व 250 सदस्य। क्वेश्चन नंबर 103, किस लोकसभा चुनाव में सर्वप्रथम सभी चुनाव क्षेत्रों में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के द्वारा मतदान संपन्न हुआ? 14वीं लोकसभा का चुनाव, 14वीं लोकसभा का चुनाव। क्वेश्चन नंबर 104, उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन कौन मतदान करता है? लोकसभा और राज्यसभा के सभी निर्वाचित और मनोनीत सदस्य। क्वेश्चन नंबर 105, भारतीय स्वाधीनता अधिनियम 1947 के बाद संविधान सभा की स्थिति में कौन सा मुख्य परिवर्तन हुआ? सभा ने भारतीय डोमिनियम के केंद्रीय विधानमंडल के रूप में कार्य करना प्रारंभ किया। क्वेश्चन नंबर 106, अखिल भारतीय कांग्रेस ने किस वर्ष यह प्रस्ताव पारित किया कि भारत की जनता स्वयं बिना किसी विदेशी हस्तक्षेप के अपने संविधान का निर्माण करेगी? 1936 में। क्वेश्चन नंबर 107, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत किसे माना जाता है? भारतीय शासन अधिनियम 1935 को। क्वेश्चन नंबर 108, राष्ट्रपति भारत के महान न्यायवादी अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत करते हैं? अनुच्छेद 76 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 109, भारत के संविधान में बजट को क्या कहा गया? वार्षिक वित्तीय विवरण, annual financial statement. Question number 110, भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापति समानता, स्वतंत्रता और बंधुता को विस्तार से बताता है? फ्रांसीसी क्रांति से। क्वेश्चन नंबर 111, संविधान का कौन सा प्रावधान कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को विस्तार से बताता है? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर 112, उपराष्ट्रपति का अपने कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व पद से हटने का अधिकार किसे प्राप्त है? संसद को। क्वेश्चन नंबर 113, उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को घटाने बढ़ाने का अधिकार किसे प्राप्त है? संसद को। क्वेश्चन नंबर 114, नौवीं अनुसूची में क्या रखे जाते हैं? वे कानून जिन्हें न्यायिक पुनर्निरीक्षण से सुरक्षित रखना हो। क्वेश्चन नंबर 115, भारत का मुख्य विधि अधिकारी चीफ लॉ ऑफिसर कौन है? Attorney general of India. Question number 116, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत है? भारतीय शासन अधिनियम 1935।
क्वेश्चन नंबर 117, न्यायालय के किसी न्यायाधीश के विरुद्ध शिकायत करने का अधिकार किसे प्राप्त है? केवल मुख्य न्यायाधीश को। क्वेश्चन नंबर 118, भारतीय निर्वाचन आयोग की शक्तियों को संरक्षण कौन प्रदान करता है? भारत का संविधान। क्वेश्चन नंबर 119, हमारे संविधान के किस अनुच्छेद में स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी की गई है? अनुच्छेद 19 में। क्वेश्चन नंबर 120, भारत में सन 1975 से 1977 के मध्य आपातकाल की घोषणा हुई थी संविधान के अनुच्छेद 352 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 121, भारतीय संविधान की कौन सी धारा अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद की शैक्षिक संस्थाओं को स्थापित तथा प्रशासित करने का अधिकार देती है? धारा 30(1। क्वेश्चन नंबर 122, संविधान के अनुच्छेद 51A के अनुसार प्राकृतिक वातावरण को सुरक्षित रखने व सुधारने का कर्तव्य किसका है? प्रत्येक नागरिक का। क्वेश्चन नंबर 123, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए कितने सदस्यों की सहमति आवश्यक है? 50 सदस्यों की। क्वेश्चन नंबर 124, संपत्ति का अधिकार अब किस प्रकार का अधिकार है? विधिक अधिकार, legal right. Question number 125, Bharat के संविधान के अंतर्गत किसी कम्युनिटी को किस आधार पर अल्पसंख्यक घोषित किया जा सकता है? धर्म या भाषा के आधार पर। क्वेश्चन नंबर 126, संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत पिछड़ी जाति आयोग, बैकवर्ड क्लास कमीशन, मंडल आयोग की नियुक्ति की गई है? अनुच्छेद 340 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 127, किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से निकाला गया? मोरारजी देसाई के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर 128, भारतीय संविधान किन्हें शोषण के विरोध में अधिकार प्रदान करता है? बच्चों और महिलाओं को। क्वेश्चन नंबर 129, भारत के संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा की स्थापना किस योजना के अंतर्गत की गई? कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 130, संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य की व्याख्या की गई है? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत वाले भाग में। क्वेश्चन नंबर 131, भले ही मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप में लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं, परंतु व्यक्तिगत रूप से मंत्री किसके प्रति उत्तरदायी है? राष्ट्रपति के प्रति। क्वेश्चन नंबर 132, प्रधानमंत्री अपने पद कब तक रख सकता है? जब तक उसे संसद का समर्थन प्राप्त रहता है। क्वेश्चन नंबर 133, भारतीय जनता पार्टी द्वारा वाजपेयी के नेतृत्व में गठित प्रथम मंत्रिमंडल कितने दिन सत्ता में रहा? 13 दिन। क्वेश्चन नंबर 134, भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त होने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? 25 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 135, किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को 5 वर्ष से बढ़ाकर 6 वर्ष किया गया? 42वें संविधान संशोधन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 136, लोकसभा को उसके निर्धारित 5 वर्ष की अवधि से पूर्व भंग करने का अधिकार किसे है? राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री की सलाह पर। क्वेश्चन नंबर 137, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस प्रकार नियुक्त किए जाते हैं? राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से। क्वेश्चन नंबर 138, लोकसभा को उसके सामान्य कार्यकाल पूरा होने से पहले कैसे भंग किया जा सकता है? प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा। क्वेश्चन नंबर 139, उच्च न्यायालय प्रत्यक्ष रूप से किसके अधीन है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय के। क्वेश्चन नंबर 140, भारत का संविधान से शक्तियां किसे प्रदान करता है? संघीय सरकार को। क्वेश्चन नंबर 141, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? 74वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा। क्वेश्चन नंबर 142, भारत के संविधान में संशोधन प्रस्ताव कौन प्रस्तुत करता है? केवल संसद। क्वेश्चन नंबर 143, भारत सरकार के प्रमुख कानूनी सलाहकार के रूप में कार्य करता है? भारत का महान्यायवादी attorney general of India. Question number 144, निर्यंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संसद की किस समिति से घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं? लोकलेखा समिति से। क्वेश्चन नंबर 145, संचित निधि से धन खर्च करने के लिए किसकी स्वीकृति की आवश्यकता होती है? संसद की। क्वेश्चन नंबर 146, राष्ट्रपति ने सर्वप्रथम अनुच्छेद 352 के अंतर्गत संकटकालीन परिस्थिति की घोषणा कब की? 1962 में। क्वेश्चन नंबर 147, राष्ट्रपति के आंतरिक गड़बड़ी का आधार पर राष्ट्रीय संकट की घोषणा सर्वप्रथम कब की गई? 1975 में। क्वेश्चन नंबर 148, कोई व्यक्ति संसद का सदस्य बने बिना अधिक से अधिक कितने समय तक मंत्रिपरिषद का सदस्य रह सकता है? 6 माह तक। क्वेश्चन नंबर 149, प्रधानमंत्री अपने पद पर कब तक बना रह सकता है? जब तक उसे संसद का समर्थन प्राप्त रहता है। क्वेश्चन नंबर 150, लोकसभा सचिवालय किसके अधीन कार्य करता है? स्पीकर के। क्वेश्चन नंबर 151, संसद के दोनों सदनों में मनोनीत सदस्यों की संख्या अधिक से अधिक कितनी हो सकती है? 14। क्वेश्चन नंबर 152, यदि लोकसभा का अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष दोनों ही उपलब्ध ना हो तो लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष द्वारा घोषित सूची का सदस्य। क्वेश्चन नंबर 153, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग इम्पीचमेंट चलाए जाने का प्रावधान है? अनुच्छेद 124 में। क्वेश्चन नंबर 154, किसी भी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? 3 वर्ष के लिए। क्वेश्चन नंबर 155, अवित्तीय विधेयकों को राज्यसभा कितने समय तक रोक सकती है? 6 माह तक। क्वेश्चन नंबर 156, राज्य सूची के किसी विषय पर संसद कितनी अवधि के लिए कानून बना सकती है? 1 वर्ष के लिए। क्वेश्चन नंबर 157, किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने संसद के मौलिक अधिकारों में संशोधन करने की शक्ति को मान्य किया? केशवानंद भारती वाद में। क्वेश्चन नंबर 158, संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार संविधान के किस संशोधन द्वारा दिया गया? 24वें संविधान संशोधन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 159, राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? केंद्रीय मंत्रिमंडल। क्वेश्चन नंबर 160, संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की श्रेणी से निकाल दिया गया है? 44वें संविधान संशोधन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 161, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? लोकसभा के उपाध्यक्ष को। क्वेश्चन नंबर 162, भारत के संप्रभु किन्हें बताया गया? हम भारत के लोग को। क्वेश्चन नंबर 163, 1945 सैन फ्रांसिस्को से संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर कितने देशों ने हस्ताक्षर किए थे? 51 राष्ट्रों ने। क्वेश्चन नंबर 164, संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का प्रावधान है? अनुच्छेद 352 में। क्वेश्चन नंबर 165, भारत के राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करने की शक्ति किसे है? भारत के निर्वाचन आयोग को। क्वेश्चन नंबर 166, संविधान संशोधन के विधेयक को सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? राज्यसभा में। क्वेश्चन नंबर 167, लोकसभा में मान्यता प्राप्त विरोधी दल के नेता को किसके समान सुविधाएं और मान्यताएं प्रदान की जाती है? कैबिनेट मंत्री के समान। क्वेश्चन नंबर 168, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? भाग 3 में। क्वेश्चन नंबर 169, संविधान के अनुच्छेद 360 में किसका प्रावधान है? वित्तीय आपात स्थिति लागू करने का। क्वेश्चन नंबर 170, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता कौन है? राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 171, भारतीय संविधान तथा न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था कहाँ करता है? उच्चतम न्यायालय में। क्वेश्चन नंबर 172, भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन निर्वाचक मंडल द्वारा होता है, जिसमें होते हैं संसद के निर्वाचित सदस्य तथा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। क्वेश्चन नंबर 173, संघीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी है?
1957 में। क्वेश्चन नंबर 147, राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधित विवाद कौन हल करता है? सर्वोच्च न्यायालय। क्वेश्चन नंबर 175, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर 176, संविधान के किस अनुच्छेद में शोषण को अपराध घोषित किया गया है? अनुच्छेद 23। क्वेश्चन नंबर 177, नए राज्य बनाने संबंधी बिल को पेश करने से पूर्व किसकी अनुशंसा आवश्यक होती है? राष्ट्रपति की। क्वेश्चन नंबर 178, किस संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद 326 में संशोधन करके मतदान की आयु को 21 वर्ष के स्थान पर 18 वर्ष किया गया? 61वें संविधान संशोधन 1989 द्वारा। क्वेश्चन नंबर 179, संगठन के निर्माण की स्वतंत्रता के आधारभूत किन्हें संघ बनाने का अधिकार नहीं है? वैश्यों तथा सैनिकों को। क्वेश्चन नंबर 180, दिल्ली विश्वविद्यालय का पदेन कुलपति कौन था? उपराष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 181, BR Ambedkar का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? बम्बई से। क्वेश्चन नंबर 182, भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? लेबर पार्टी की। क्वेश्चन नंबर 183, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? डॉक्टर BN Rao को। क्वेश्चन नंबर 184, भारत सरकार में सर्वोच्च शासकीय अधिकारी कौन है? भारत का मंत्रिमंडलीय सचिव। क्वेश्चन नंबर 185, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार कहाँ से आया? पूर्व सोवियत संघ के अधिनियम से। क्वेश्चन नंबर 186, अन्य राजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्यों ने भारत में शामिल होने में विलंब किया? जूनागढ़, हैदराबाद तथा जम्मू कश्मीर ने। क्वेश्चन नंबर 187, संविधान की प्रस्तावना में एकता व अखंडता, समाजवादी पंथ निरपेक्षता शब्द की संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़े गए हैं? 42वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा। क्वेश्चन नंबर 188, भारत के संविधान में प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं है, किंतु यह आज़ादी किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? अनुच्छेद 29 में। क्वेश्चन नंबर 189, किस एक मौलिक अधिकार को डॉक्टर BR Ambedkar ने संविधान की आत्मा कहा? संवैधानिक उपचार के अधिकार को। क्वेश्चन नंबर 190, ग्राम सभा, पंचायत समिति, जिला परिषद में वही सही वरीयता क्या है?
ग्राम सभा, पंचायत समिति तथा जिला परिषद। क्वेश्चन नंबर 191, संविधान का 65वां संशोधन अधिनियम किस प्रमुख विषय से संबंधित है? अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति आयोग को वैधानिक दर्जा देने से। क्वेश्चन नंबर 192, मूल अधिकारों पर आवश्यक प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसको है? संसद को। क्वेश्चन नंबर 193, संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? 12। क्वेश्चन नंबर 194, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? अनुच्छेद 51A में। क्वेश्चन नंबर 195, भारत सरकार का कौन सा पदाधिकारी संसद के किसी भी सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है? भारत का महान न्यायवादी अटॉर्नी जनरल। क्वेश्चन नंबर 196, नीति निर्देशक तत्वों का क्रियान्वयन किस पर निर्भर करता है? सरकार के पास उपलब्ध संसाधनों पर। क्वेश्चन नंबर 197, किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता? राज्यपाल की अनुमति के बिना। क्वेश्चन नंबर 198, भारत में किए नए राज्य की स्थापना किसकी अनुमति से की जा सकती है? संसद की अनुमति से। क्वेश्चन नंबर 199, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता है? राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 200, भारत में 73वां पंचायत राज अधिनियम कब लागू हुआ? 24 अप्रैल 1994 को। Thank you.